हेलो दोस्तों, आज मैं आपको जो kahani सुनाने जा रही हूँ ये kahani है माँ की जादुई नेल पॉलिश की। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं माँ की जादुई नेल पॉलिश की kahani. एक बार की बात है, किसी गांव में श्रेया नाम की एक गरीब लड़की अपनी बूढ़ी माँ के साथ रहती थी। श्रेया की माँ सड़क पर झाड़ू लगाने का काम करती थी। दूसरी तरफ श्रेया अपनी माँ की तकलीफ अच्छी तरह समझती थी, इसीलिए वो घर के सारे काम खुद संभालती थी। फिर एक दिन श्रेया राशन लेने गांव की दुकान पर जाती है। सुनिए लाला जी, मुझे थोड़ा राशन चाहिए।
अरे श्रेया, तू तो बहुत ही बेशरम है। अभी तक तूने मेरी पिछली उधारी चुकाई नहीं और मुंह उठाकर मेरी दुकान में राशन मांगने आई है। देख, जब तक तू मेरे पिछले पैसे नहीं देगी तब तक मैं तुझे चावल का एक दाना भी नहीं दूंगा। चल निकल जा यहाँ से।
ऐसा मत कहिए लाला जी, मैं बहुत जल्द आपके पैसे चुका दूंगी। आज मेरे घर में खाना पकाने के लिए बिल्कुल अनाज नहीं है। मुझ गरीब पर थोड़ी दया कीजिए, मैं आपके आगे हाथ जोड़ती हूँ। इतना कहकर श्रेया लाला के सामने हाथ जोड़कर खड़ी हो जाती है। फिर आखिरकार श्रेया पर तरस खाकर लाला उसे आधी बोरी चावल और दाल दे देता है। ये देख वो बहुत खुश होती है और राशन लेकर अपने घर की ओर चल देती है। लेकिन जैसे ही श्रेया पुल के पास पहुंचती है कि तभी उसे नायरा और उसकी सहेलियां दिखाई देती हैं। नायरा एक अमीर और घमंडी लड़की थी। वो श्रेया का रास्ता रोक लेती है। क्यों श्रेया की बच्ची इतनी जल्दी में कहाँ जा रही है? जरा दिखा तो तेरी थैली में क्या है। इतना कहकर नायरा श्रेया के हाथ से उसका थैला छीन लेती है। मेरा थैला मुझे वापस करो नायरा, मैंने बहुत मुश्किल से राशन का इंतजाम किया है। अब देखो, मेरा थैला मुझे वापस कर दो, वरना ठीक नहीं होगा।
अच्छा तो ये बात है, चल ठीक है, मैं तेरा थैला तुझे नहीं दूंगी। मैं भी देखती हूँ तू मेरा क्या बिगाड़ लेती है। श्रेया नायरा के हाथ से अपना राशन का थैला छीनने की कोशिश करने लगती है, लेकिन तभी नायरा थैले को नीचे नदी में फेंक देती है। अरे नहीं, ये तूने क्या किया दुष्ट लड़की? श्रेया फौरन नदी में छलांग लगा देती है, लेकिन तब तक सारे चावल और दाल पानी में बह चुके थे। ये देख श्रेया बहुत दुखी होती है। दूसरी तरफ श्रेया की हालत देखकर नायरा और उसकी सहेलियां जोर जोर से हंसते हुए वहां से चली जाती हैं। उसके बाद बेचारी श्रेया दुखी मन से अपने घर लौटती है। इस तरह उस दिन दोनों माँ बेटी भूखे पेट सो जाती हैं। देखते ही देखते दो दिन और बीत जाते हैं, लेकिन उन दोनों को अनाज का एक दाना भी नसीब नहीं होता। फिर अगली सुबह श्रेया की माँ सड़क पर झाड़ू लगा रही थी कि तभी अचानक उन्हें एक चमकदार नेल पॉलिश दिखाई देती है और श्रेया की माँ उसे उठा लेती है। अरे, ये नेल पॉलिश तो बहुत ही चमकदार और सुंदर है, शायद इसे बाजार में बेचकर मुझे कुछ पैसे मिल जाएं। लेकिन तभी उस नेल पॉलिश से एक आवाज आती है, नहीं नहीं, मुझे मत बेचना, मैं एक जादुई नेल पॉलिश हूँ, मैं तुम्हारी चार इच्छा पूरी करूँगी। उसके बाद तुम मुझे नदी में बहा देना ताकि मैं अपनी जादुई दुनिया तक पहुँच सकूं। नेल पॉलिश को बोलता देख श्रेया की माँ को बड़ी हैरानी होती है। फिर वो उत्सुकतावश उस नेल पॉलिश को लेकर अपने घर चली जाती हैं और श्रेया को सारी बात बता देती हैं। माँ, अगर ये सच में जादुई नेल पॉलिश है तो हम इससे अपनी चार इच्छा मांग कर देखते हैं। सुनो जादुई नेल पॉलिश, मैं चाहती हूँ कि तुम मेरे कमरे को अनाज की बोरियों से भर दो। श्रेया के इतना कहते ही जादुई नेल पॉलिश जोर जोर से हंसने लगती है और उसके मुंह से ढेर सारी अनाज की बोरियां बाहर निकलकर उस कमरे में गिरने लगती हैं।
देखते ही देखते वहाँ बहुत सारी बोरियां जमा हो जाती हैं। ये देख दोनों माँ बेटी की खुशी का ठिकाना नहीं रहता। अरे वाह, ये तो सच में जादुई नेल पॉलिश है। सुनो जादुई नेल पॉलिश, अब हम दोनों को ढेर सारे सुंदर सुंदर कपड़े दो। जादुई नेल पॉलिश फौरन श्रेया की इच्छा पूरी कर देती है और उसके सामने कपड़ों का ढेर लग जाता है। अब तीसरी इच्छा की बारी है। चलो तुम मुझे सोने के सिक्कों से भरा एक ऐसा बक्सा दो जिसके अंदर मौजूद सोने के सिक्के कभी खत्म न हो। जादुई नेल पॉलिश उसी वक्त वहाँ एक सोने के सिक्कों से भरा बक्सा प्रकट कर देती है। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया जादुई नेल पॉलिश। अब हम दोनों को जिंदगी में कभी भी किसी चीज की कमी नहीं होगी। लेकिन अब भी चौथी इच्छा बाकी है। मैं चाहती हूँ कि तुम मेरी तरह इस गांव की सभी गरीब लड़कियों के घरों में सोने के सिक्कों की बारिश कर दो, ताकि वो सभी अमीर बनकर हंसी खुशी अपनी जिंदगी जी सकें। श्रेया की उदारता देख जादुई नेल पॉलिश बहुत खुश होती है और उस गांव की सभी गरीब लड़कियों के घरों में सोने के सिक्कों की बारिश करके उन्हें अमीर बना देती है। उसके बाद श्रेया उस जादुई नेल पॉलिश को नदी में बहा देती है और वो जादुई नेल पॉलिश बहते हुए वहां से दूर अपनी जादुई दुनिया की ओर चल देती है।